Hello everyone, myself Hemant Tumre स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जैसा कि आप लोग को पता है, थर्ड चैप्टर खत्म हो चुका था, उसके NCERT सॉल्यूशन हो गए थे। आज बात करने वाले हैं sir fourth chapter, chapter number 4 chemical bonding and molecular structure, उसमें आज उसके NCERT सॉल्यूशन पे। सर इंपॉर्टेंट है भाई, इंपॉर्टेंट है, जाना नहीं है, जाना नहीं है, पढ़ना है मतलब पढ़ना है, कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। पक्का क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? तो स्टार्ट करें एक और जबरदस्त लेक्चर में, और मजा आने वाला है इस लेक्चर में। देखेंगे NCERT सॉल्यूशन पार्ट 1। चलिए आ जाइए, ये रहा अपना पहला क्वेश्चन, ये रहा अपना पहला क्वेश्चन। चलिए सर, पहला क्वेश्चन बहुत मजेदार क्वेश्चन है सर, मानना पड़ेगा, एक नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तगड़ा आया है। Explain the formation of a chemical bond. Sir पहली बात मैंने आपको काफी बार समझाया है किसके बारे में, केमिकल बॉन्ड के बारे में। जो एक केमिकल बॉन्ड होता है, यह बॉन्ड बनता क्यों है, नीड क्या होती है बॉन्ड को बनाने की। तो मैंने आपको हमेशा बताया था सर, बॉन्ड को नीड होती है बनाने की स्टेबिलिटी के लिए। कोई भी व्यक्ति चाहता है क्या होना, स्टेबल होना। क्या होना सर जी, स्टेबल होना। और स्टेबल होने के लिए उसको भैया बॉन्ड बनाना पड़ता है। क्या बनाना पड़ता है सर जी, बॉन्ड बनाना पड़ता है। ठीक है सर, ये बात समझ गए कि केमिकल बॉन्ड एक नेसेसरी नीड है, और वो नीड किस लिए, स्टेबिलिटी के लिए। सर आप भी देखो जिंदगी में ऐसा ही होता है, आप चाहते हो जब आप दुखी हो तो कोई आपके साथ बात करने वाला हो, कोई आपको मनाने वाला हो, कोई आपके दुख दुख वो होता है ना, दुख और सुख का साथी हो, तो उसके लिए आप भी क्या बनाते हो, केमिकल बॉन्ड बनाते हो। होता है क्या नहीं? जैसे आप अपने भाई से डिस्कस करते हो, आप अपनी बहन से डिस्कस करते हो, आप अपने फादर से डिस्कस करते हो, आप अपनी मदर से डिस्कस करते हो, ये सब एक केमिकल बॉन्ड होता है, एक तरीके से फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जिससे आप हर चीजें अपने आप को स्टेबल करने की कोशिश करते हो। हर सिचुएशन में आप अपने आप को स्टेबिलिटी गेन करवाना चाहते हो, इसीलिए केमिकल बॉन्ड बहुत ज्यादा क्या होता है सर, स्टेबल होता है, स्टेबिलिटी का कारण होता है। दूसरी बात, केमिकल बॉन्ड है क्या sir? It is a force of attraction, it is a force of attraction. क्या है ये? फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जो सारे पार्टिकल्स को एक साथ बाउंड करने का काम करता है। क्या करता है सर? बाउंड करने का काम करता है। ठीक है। दूसरी बात, केमिकल बॉन्ड जो होते हैं बेटा, ये दो तरीके से बनते हैं। केमिकल बॉन्ड जो होता है वो दो तरीके से बनते हैं। पहला, पहला, पहला या तो केमिकल बॉन्ड होगा आयनिक बॉन्ड, या तो फिर होगा भैया Covalent bond. या तो आयनिक बॉन्ड होगा या तो कोवलेंट बॉन्ड होगा, कोई दिक्कत की बात? या तो आयनिक बॉन्ड होगा या तो कोवलेंट बॉन्ड होगा। अच्छा, आयनिक बॉन्ड का मतलब पता है? आयनिक बॉन्ड का मतलब पता है कब बनता है आयनिक बॉन्ड? सर जब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। क्या होता है सर? ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन जब होता है तब जाके बनता है हमारा आयनिक बॉन्ड। और, और, और जब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, क्या होता है सर? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तब बनता है हमारा कौन सा बॉन्ड? Covalent bond. क्लियर है क्या नहीं है सर? ये बातें थी केमिकल बॉन्ड के बारे में। किसके बारे में सर? केमिकल बॉन्ड के बारे में, कि केमिकल बॉन्ड होता क्या है। It is a force of attraction between all the constituent particles. Need क्या है? टू बी स्टेबल। किसी भी चीज को स्टेबल होने के लिए वो केमिकल बॉन्ड बनाता है। कितने टाइप के होते हैं? दो टाइप के, आयनिक और कोवलेंट। आयनिक कब बनता है? जब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, और कोवलेंट कब बनता है? जब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। सर अपनी जिंदगी से याद रखिए, आपकी जिंदगी में भी कई सारे बॉन्ड्स होते हैं, ठीक है। अरे भैया मैं घर वाले बॉन्ड की बात कर रहा हूं, ये आप लोग है ना, ये बाहर का बॉन्ड बनाने का मत सोचें, ठीक है। और वो बॉन्ड आप लोग को क्या प्रोवाइड करते हैं? स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। क्या प्रोवाइड करते हैं सर जी? स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। कोई दिक्कत, कोई दुख, कोई दर्द और कोई पीड़ा है तो नहीं? चलिए फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे। ले लिया? चलो ये देखिए, A chemical bond is an attractive force that bonds the country, uh, क्या कर रहा हूं मैं, constituents of a chemical species together. सारे केमिकल स्पीशीज को साथ लाने का काम करता है कौन? Chemical bond. ये हमेशा याद रखिएगा। अगर जैसे दो लोग हैं, बना के दिखाता हूं, अब आप लोग क्या खुश हो जाते हैं ऐसा मैं बना देता हूं तो। जब भी नजदीकियां बढ़ती हैं, है ना, गाना मत गाने लगना, नहीं तो फिर आप लोग गाने लगो। मैं फ्रेंड्स के लिए भी बोल रहा हूं, ये ऐसा जब आप सारी बातें एक दूसरे से शेयर करते हैं, बातों को शेयर करते हैं, तो इधर पे ये जो बॉन्ड बनता है आपका, ये बॉन्ड, ये एक केमिकल बॉन्ड के जैसा ही है। ये आपको स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। मान लो आपके टाइम पे घर पे कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर पढ़ाई नहीं हो पा रही है, <clears throat> तो आप सामने वाले से डिस्कस करते हैं कि किस तरीके से पढ़ना चाहिए। तो ये एनी हाउ चीजों के बीच में क्या लेके आता है? स्टेबिलिटी लेके आता है। क्या लेके आता है सर? स्टेबिलिटी लेके आता है। क्या आता है? स्टेबिलिटी लेके आता है। तो हमने कहा बहुत बढ़िया, बहुत मजेदार बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं है इसके बीच में। चलो जल्दी देखो, जल्दी देखो, जल्दी जल्दी देखो, जल्दी जल्दी देखो, हो गया है ना। ज्यादा अपना कोई दूसरा बॉन्ड मत बनाने लगना, नहीं तो आप लोग पता है इस तरीके से आ जाओ बॉन्ड बनाने, क्योंकि सर ये वाला बॉन्ड तो बात नहीं कर रहे हो आप, ये है ना, आप लोग का दिमाग ज्यादा चलने लगता है इस बॉन्ड पे। ऐसा बॉन्ड की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है, ऐसे बॉन्ड की बात नहीं कर रहा हूं मैं, नॉर्मल वाले बॉन्ड की बात कर रहा हूं। तौबा तौबा भाई, मैं बहुत शरीफ आदमी हूं, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं करना। देखने तो शराफत झलक रही है एकदम चेहरे से, ठीक है। चलो हटा दें, चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सर क्या बोल रहा है सेकंड क्वेश्चन, देख लो सर, मेरे को तो नहीं पता क्या बोल रहा है सेकंड क्वेश्चन। चलिए, write Lewis dot structures for atom of the following element, ठीक है। सर एक बात बता, लुईस स्ट्रक्चर क्या होता था? <coughs> सर सब पढ़ाया है मैंने यहां पर। लुईस डॉट स्ट्रक्चर पता है आपको? हाँ सर, आपने बताया था सबसे पहले सिंबल लिखो, सिंबल लिख देना, और उसके अराउंड उसके वैलेंस वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितने भी होंगे, उसके अराउंड उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितने भी होंगे, या तो उसको डॉट फॉर्म में बता देना, या तो उनको डॉट फॉर्म में बता देना, या तो क्रॉस फॉर्म में बता देना। यह होता है सर, या तो डॉट फॉर्म में बता देना या तो फिर क्रॉस फॉर्म में बता देना। यह बताया था आपने हमको, हमने कहा ठीक है सर कोई दिक्कत की बात नहीं है। For an example, for an example magnesium, magnesium कितना होता है? बारह। ये देखो दिख रहा है। अब अगर ध्यान से देखें तो मैग्नीशियम के आखिरी में देखिए ध्यान से, दिखा दिखा, यही है इसका वैलेंस शेल। और वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है सर जी? दो, दो एक कम दो, दो दूनी चार। चलो तो सर इसका सिंबल क्या होगा? Mg। और कितने इलेक्ट्रॉन है सर? सर दो। तो ये लो, ये हो गया इसका लुईस सिंबल। सर बहुत सी बुक्स पता है क्या करती हैं, बहुत सी बुक्स इसको ये भी लिखती है मैग्नीशियम और दो क्रॉस लगा देती है, लेकिन मैं कहूंगा सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट जो है वो ये वाला है। तो हल्के में नहीं लेना, हल्के में नहीं लेना है, कोई दिक्कत? चलो ये आपका हो गया फर्स्ट, ये हो गया आपका फर्स्ट, ठीक है।
ठीक है, ये हो गया आपका फर्स्ट। सेकंड पे आते हैं, सेकंड पे आ जाओ सर, सेकंड पे आ जाओ। सेकंड क्या दिया है? सोडियम। चलो सर सोडियम पे आते हैं। Sodium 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 sodium, आ जाओ सोडियम। चलो कितना होता है? 11, one S two, two S two, two P six, three S one. Sir तो आखिरी में देखिए एक इलेक्ट्रॉन है, आखिरी में कितने इलेक्ट्रॉन है? एक। अगर एक है तो क्या करेंगे सर? कुछ नहीं करेंगे, Na लिखेंगे और उसके ऊपर एक डॉट लगा देंगे बस, क्योंकि एक ही इलेक्ट्रॉन है आखिरी में। चलो ऐसे ही बोरॉन, क्या होता है बोरॉन जल्दी बताओ। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, पांच, one S two, two S two, two P one. अब आखिरी में देखो, आखिरी में देखो सर, ये दिख रहा है दो और एक तीन। कितने इलेक्ट्रॉन है भाई? तीन इलेक्ट्रॉन है, मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं? तीन। सर तीन को कैसे बताएंगे? एक दो तीन। क्या दिक्कत की बात थी, क्या दिक्कत की बात थी ये बताओ? कोई भी कुछ दिक्कत की बात थी क्या? नहीं सर नहीं, क्लियर है sir. Sir fourth, sir fourth आ जाओ आ जाओ आ जाओ। फोर्थ ऑक्सीजन, फोर्थ क्या है सर? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन होता है sir eight, one S two, two S two, two P four, two P four. Sir कितने शेल है? दो शेल है, तो आखिरी वाला क्या होगा? सेकंड वाला। सेकंड वाले में कितने? दो और चार क्या होता है? छह, छह, दो चार छह। ये रहा लुईस स्ट्रक्चर ऑफ ऑक्सीजन, ये लुईस स्ट्रक्चर ऑफ ऑक्सीजन। चलो अगले पे आ जाओ। अगला क्या है सर? फिफ्थ। फिफ्थ कौन है? नाइट्रोजन। कौन है सर? नाइट्रोजन। जल्दी बताओ नाइट्रोजन में कितना? सर नाइट्रोजन होता है seven, one S two, two S two, two P three. अब ध्यान से देखो सर, दो और तीन, ओ my God, oh my God, दो और तीन कितना होता है बाबू? पांच, बाबू पांच, एक दो तीन चार पांच। ठीक है, अब ब्रोमीन का आप बताएंगे। सिक्स्थ वाला इज अ होमवर्क, होमवर्क। चलिए ब्रोमीन का आप बनाएंगे। चलो ये बना दिया मैंने आपको सारे, कोई दिक्कत की बात? ये सारे के सारे लुईस स्ट्रक्चर्स आपके सामने रेडी हैं, सारे के सारे लुईस स्ट्रक्चर्स आपके सामने रेडी हैं, जितने पूछे थे सारे बना दिए। Magnesium, sodium, boron, oxygen, nitrogen और ब्रोमीन इज अ होमवर्क, क्योंकि आज मैं चेक करने वाला हूं कि आप लोग से कितना होमवर्क होता है। होमवर्क जरूरी है सर, अगर होमवर्क नहीं कर रहे हो तो दिक्कत है, बहुत ज्यादा दिक्कत है सर, इसलिए होमवर्क कंपलसरी है।
होमवर्क क्या है सर? कंपलसरी है, कंपलसरी है होमवर्क। चलो जल्दी करो, जल्दी जल्दी जल्दी। हुआ क्या नहीं, हुआ क्या नहीं, हुआ कि नहीं, जल्दी जल्दी। चलो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्लियर है ना सर? होमवर्क होना चाहिए, होना चाहिए, होमवर्क होना चाहिए। चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या बोल रहा है? Lewis symbol for the following atoms and ions. ठीक है सर, फिर से लुईस सिंबल ही है, आ जाओ, कोई नहीं कर देंगे, फटाफट हो जाएगा। <clears throat> पहले बोल रहा है सल्फर का। <clears throat> सल्फर होता कितना है सर? 16, one S two, two S two, two P six, three S two, three P four. देखो जरा, दो चार दस बारह सोलह। ठीक है सर, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, यही वैलेंस शेल है। वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है सर? छह, छह है तो ठीक है सर, लिख देते हैं। सर सबसे पहली बात बताइए, सिंबल क्या होता है? एस। एक दो तीन चार पांच छह, बन गया सर, सर बन गया। सल्फर का लुईस स्ट्रक्चर वो रहा। यस सर, सर ये तो बहुत इजी है। अब बनाना है सर सल्फर माइनस टू, अब बनाना है सल्फर माइनस टू। हमने कहा ठीक है बना देंगे। सल्फर माइनस टू का मतलब क्या है सर? सर सोलह तो होते थे, दो और ले लिए सर, दो ले लिए, छह तो होते ही थे और दो और ले लिए, तो सर ये हो जाएगा थ्री पी सिक्स। अच्छा ये बात याद रखना है, सिक्स क्यों हुआ? सिक्स क्यों हुआ? क्योंकि सर उसके पास चार थे, माइनस टू का मतलब दो इलेक्ट्रॉन गेन कर लिए, तो चार प्लस दो कितना हो जाएगा? छह। आप कितने वैलेंस है सर? सर अब तो छह वैलेंस हो गए, अब तो छह वैलेंस हो गए। चलो अब इसको कैसे बनाएंगे, देखो ये सल्फर, ये दो, ये चार, ये छह और ये दो आठ, क्योंकि भैया दो एक्स्ट्रा आ गए ना। और सर साथ ही साथ इस पे माइनस टू का चार्ज भी है। इस तरीके से इसका लुईस सिंबल लिखा जाएगा। ठीक है, ऊपर वाले में माइनस टू नहीं था इसलिए छह थे, माइनस टू से दो और आ गए तो कितने हो गए? आठ हो गए। कितने हो गए सर? आठ हो गए। चलिए अगला चलो, एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम कितना होता है sir? Sir thirteen, one S two, two S two, two P six, three S one, three P two. दिख रहा है थ्री पी टू, ये होता है अपना कौन? एल्यूमिनियम। कौन होता है सर जी? एल्यूमिनियम। सही लिखा है कि गलत लिखा है? गलत लिखा है। अरे यार सर क्या कर रहे हो सर, थ्री एस टू होता है और थ्री पी वन होता है। मैंने कहा ठीक है भाई, ठीक है ना, चिल्लाओ तो मत, सही है। चलो वैलेंस शेल क्या है ये सर? दो और एक कितना होता है? तीन होता है। क्या होता है? दो और एक तीन। चलो एल्यूमिनियम का सिंबल लिखो, कितने इलेक्ट्रॉन है सर? सर तीन, एक दो तीन। ठीक है ठीक है ठीक है, चलो आ जाओ। अब आ रहा है sir A L plus three, प्लस थ्री का मतलब है सर जी, प्लस थ्री का मतलब है, ध्यान से सुनिएगा, तीन इलेक्ट्रॉन चले गए, ये वाले तीनों इलेक्ट्रॉन चले गए, ये चले गए तो कितना बचा, one S two, two S two, two P six, two P six, मतलब इसके पास एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है सर। सर इसके पास एक भी वैलेंस में अब इलेक्ट्रॉन नहीं बचा, जो तीन होते थे वो तीनों के तीनों चले गए और इसके ऊपर आ गया प्लस थ्री। क्या आ गया सर जी, प्लस थ्री। बात समझ रहे हैं? अभी एल्यूमिनियम जब नॉर्मल था तो उस पर तीन थे, तो क्या लिखा था, तीन लुईस वाले थे, लेकिन अब तीनों के तीनों चले गए, प्लस थ्री आया तो भैया प्लस थ्री आया, अब उसके पास एक भी नहीं बचे, तो ये सर जी चार हो गए आपके पास, ये चार लिख दिए मैंने। अब दो और बचे उनको और बता रहा हूं, पहले इनको नोट डाउन करिए, जल्दी नोट डाउन करिए, जल्दी जल्दी, क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट करेंगे जल्दी जल्दी, बढ़े आगे, क्योंकि इसको हटाओगे तभी तो, लेकिन एक आध तो आ सकता है। चलो फिफ्थ आ जाएगा। <clears throat> क्या दिया? अरे सर ये तो फर्जी वाला दे दिया, ये तो कोई भी कर देगा। हाइड्रोजन एक ही तो इलेक्ट्रॉन होता है, वन एस वन, तो इसका तो बहुत सिंपल बनेगा। देखो एच, हाँ एच, ये ये बन गया हाइड्रोजन का। ये किसका बन गया? हाइड्रोजन का। एक ही तो इलेक्ट्रॉन होता है। अब देखो इसी का सिक्स्थ भी एक और है, सिक्स्थ क्या है सर? H minus. सर एक बात बताओ, नॉर्मल हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन था, माइनस मतलब लिया क्या दिया? अरे सर ले लिया, ले लिया तो कितना हो जाएगा? वन एस टू। अब कितने इसके पास? दो हैं, तो सर एच, देखो अब एच, ये दो, ये दो, ठीक है, और ये माइनस का साइन, ये हो गया किसका सर? सिक्स्थ वाले का। किसका हो गया? सिक्स्थ वाला। माइनस साइन होने से, माइनस साइन होने से उसके ऊपर एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया। सर ये पूरे मैंने आपके सामने बना दिए, चाहो तो मैं इन सबको कलरफुल से कर देता हूं कि आपको समझ में आ जाए। ये पहला वाला, ये दूसरा वाला, ये तीसरा वाला, ये चौथा वाला, ये पांचवा वाला और ये सातवां वाला, छठा वाला, सॉरी छठा वाला। एक बार देखो सही दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है? हाँ बढ़िया दिख रहा है, एक नंबर दिख रहा है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेरे को बस एक चीज दिक्कत लग रही थी, ये वाला। क्यों सर ऐसा क्यों? क्योंकि बेटा उसका एक इलेक्ट्रॉन छुप रहा था, अब नहीं छुप रहा है, अब नहीं छुप रहा है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी होता है कंप्लीट। जल्दी नोट डाउन करिए, फिर आते हैं फोर्थ वाले पे, फिर आते हैं फोर्थ वाले पे। जल्दी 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 हो गया मेरे हिसाब से, समझ में तो आया होगा, अभी नहीं बोलूंगा भाई। चमका क्या नहीं चमका भाई? चमक गया तो एक बार लिख दीजिए। Draw the Lewis structure of the following molecules and ions, and ions. क्या बोल रहा है भैया? लुईस स्ट्रक्चर बना दीजिए। चलो सर मजा आएगा। आपको पता है रंगीन ड्राइंग करने में तो मेरे को बहुत मजा आता है। <clears throat> चलो पहला H2S, क्या सर? H2S। <clears throat> हम जानते हैं सल्फर के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? छह, एक इधर एक इधर, एक इधर एक इधर। हाइड्रोजन दो हैं, एक इधर एक इधर, ठीक है। अब आप जानते हो क्या होने वाला है, ये देखो, ये मैं बनाना नहीं चाह रहा था लेकिन लो चलो बना देता हूं। दिखा दिखा। अब आप जानते हो जब डबल बॉन्ड शेयर हो गया तो भैया सिंगल सिंगल बॉन्ड ऐसे बन जाएगा। तो S इधर इधर, एक लोन पेयर ऊपर, एक एक लोन पेयर ऊपर और एक लोन पेयर नीचे। ये बन गया भैया H2S का डायग्राम। किसका बन गया? H2S का डायग्राम बन गया। किसका बन गया? H2S का डायग्राम। मेरे <coughs> हिसाब से ये छुप रहा होगा। चल कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? एक इलेक्ट्रॉन ऊपर उड़ गया हमारा ना। हाँ अब देखो बढ़िया दिख रहा है, ये आ गया H2S का। चलो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। हम्म, अब आएगा सेकंड। सेकंड कौन है? SiCl4। कौन है सर? SiCl4। अब सिलिकॉन की बात करते हैं। सर सिलिकॉन के पास होते कितने? सिलिकॉन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं आखिरी में? सर सिलिकॉन जो होता है ना कार्बन फैमिली का है, कार्बन में चार होते हैं, सिलिकॉन में भी तो चार होंगे। हाँ सर, सर सही बोले आप। और सर क्लोरीन के आखिरी में सात होते हैं, उसको एक चाहिए तो एक ही लिख लो बस। चलो अब बनाओ गोले, अब बनाओ गोले।
ये दिखा। और अब भैया सिलिकॉन बोलेगा भाई तुम लोग ने लिया तो मैं भी लेगा, हल्के में मत समझने का। मैंने कहा ठीक है ना, ले लेना भाई, गुस्सा क्यों कर रहा है, ये ले। अब उसने कहा ठीक है सर, अब बॉन्ड बना लो, एक दो तीन चार। हमने कहा ठीक है, अच्छी बात है, चलो भाई छोटा होने का, चलो भाई छोटा होने का। हम्म, अब नीचे बना लेते हैं अपन, बॉन्ड वाला बना लेते हैं। कौन सा वाला? बॉन्ड वाला। एस आई, एक ये Cl के साथ, दूसरा ये Cl के साथ, तीसरा ये Cl के साथ और चौथा ये Cl के साथ। इस तरीके से इसका बनेगा लुईस स्ट्रक्चर। देख लो, बढ़िया दिख रहा है क्या नहीं? बढ़िया दिख रहा है क्या नहीं? कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये बन गया सेकंड। अब दूसरा, दूसरा नहीं, अब तीसरा। बेटा इसलिए अच्छे से बना रहा हूं ना कि आपको दिक्कत ना हो। <coughs> कौन है सर? BF2। क्या है सर? BF2। कौन है? BF2। आ जाओ, आ जाओ रे, आ जाओ। बेरिलियम, बेरिलियम के आखिरी में होते कितने हैं सर? दो। फ्लोरीन के आखिरी में वैसे तो सात, लेकिन हमें एक ही बनाना है क्योंकि एक ही शेयर करेंगे। चलो चलो, ये एक हो गया, ये हो गया। बेरिलियम बोलता भाई तुमने ले लिया, हमको भी दे दो। चलो दे दो भाई बेरिलियम को भी। ओके वेरी गुड। चलो चलो, ये एक बॉन्ड बना, ये एक बॉन्ड बना। अब बेरिलियम बोलता भाई हमारा तो ऐसा कुछ बन रहा है, तो हमने कहा ठीक है, यही तो लुईस स्ट्रक्चर है, यही तो क्या कहलाएगा, लुईस स्ट्रक्चर कहलाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ये और बन गया। चलो क्लियर है क्या नहीं? यहां तक चमका के नहीं चमका, पहले ये बताओ, यहां तक चमका के नहीं चमका, यहां तक चमका के नहीं चमका, पहले ये बताओ। चलो बाकी चले आगे, बढ़ेंगे नहीं बढ़े? चलो नेक्स्ट क्या है सर? HCOOH। बेटा ये सब बनवाए मैंने, अगर आपको याद हो तो। भाई इसको मैं थोड़ा सा टेक्निकली बनाऊंगा, कैसे देखो। कार्बन क्या करता है? ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है। कार्बन के चार बॉन्ड बनते हैं, तो एक यहां हाइड्रोजन के साथ बना लेता है, एक यहां ऑक्सीजन के साथ बना लेता है। ठीक है, अब ध्यान से समझना, अगर ऑक्सीजन के साथ बना लिया तो ऑक्सीजन का एक बॉन्ड खाली है, तो वो किसके साथ बना लेगा? हाइड्रोजन के साथ। किसके साथ सर? हाइड्रोजन के साथ। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इनके लोन पेयर बाकी है। इस ऑक्सीजन ने दो बॉन्ड बनाए, तो इसके चार बाकी हैं। इसने ये बनाए, इसके भी दो लोन पेयर बाकी है। ये हो गया एच सी ओ ओ एच का, किसका हो गया sir? H C O O H. अच्छा एक तो छूट ही गया यार, कार्बोनेट तो छूट ही गया है, लेकिन नहीं कार्बोनेट छूट गया तो भैया ये आपके लिए होमवर्क है, हर थोड़ी करवाऊंगा मैं, कुछ तो आपके लिए भी चाहिए ना। अगर कार्बोनेट छूटा है तो भैया वो किस लिए छूटा है? होमवर्क के लिए। <clears throat> मैं चेक करूंगा किस किस से हो गया है, किस किस से हो गया। भैया इतने बढ़िया तरीके से आराम आराम से समझा रहा हूं, क्यों समझा रहा हूं कि आपसे थोड़ी चीजें बन जाए। फोर्थ वाला आपके लिए होमवर्क है, ये लिखा है फोर्थ होमवर्क, और फिफ्थ वाला ये मैंने करवा दिया है। चलो कोई दिक्कत? तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर, जो भी हो चुका है कंप्लीट। चमका के नहीं चमका? अगर चमका तो एक बार लिख दो सर कि चमक गया सर, मजा आ गया, मजा एकदम मजामा, एकदम मजामा। चलिए हो गया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, बढ़िया है। कर दूं डायग्राम अच्छा बना है ना भाई? अरे मैं सुंदरी बनाता हूं, ब्यूटीफुल बनाता हूं, एकदम ब्यूटीफुल। चलो सर क्वेश्चन नंबर फाइव। ओ ऑक्टेट रूल बोल रहा है सर, सर जी ऑक्टेट रूल बोल रहा है। अरे यार ये क्लिक हो गया लग रहा है, रुको रुको रुको। हाँ ऑक्टेट रूल बोल रहा है, क्या बोल रहा है सर जी? हाँ हाँ मान ही नहीं रहा वो तो। ऑक्टेट रूल ठीक है सर जी, अपन ने पढ़ा था, अपन ने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? ऑक्टेट रूल में उसने ये बोला था कोई भी एलिमेंट, कोई भी एलिमेंट कोशिश ये करेगा, ये पिटेगा मुझसे लग रहा है, कोई भी एलिमेंट कोशिश ये करेगा कि उसके, उसके वैलेंस शेल में मैक्सिमम, क्या सर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? आठ इलेक्ट्रॉन। कितने होने चाहिए? आठ, क्योंकि ऑक्टेट का मतलब होता है एट। क्या मतलब होता है? एट। हमने बोला था ना एट एट एट, एट का मतलब होता है ऑक्टेट। तो भैया अगर किसी के मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन हुए, कितने इलेक्ट्रॉन हुए? आठ इलेक्ट्रॉन हुए, तो उसको अपन क्या कहेंगे भैया? ऑक्टेट रूल। क्या कहेंगे? ऑक्टेट रूल। कि मतलब हर एक व्यक्ति दुनिया में अपने वैलेंस शेल में कितने इलेक्ट्रॉन करने की कोशिश करेगा? एट एट एट। कितने सर? एट एट एट। इसी को कहते हैं ऑक्टेट रूल। क्या कहते हैं सर जी इसको? ऑक्टेट रूल। बात क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? ठीक है, ये बहुत ज्यादा तेज हो रहा था बार बार, है ना, इसको बताते हैं जरा भी। ये लो <clears throat> ऑक्टेट रूल सेज, क्या बोलता है? Atom can combine either by transfer of valence electron from one atom to another by sharing their valence electron in order to achieve the nearest inert gas configuration by having octet in the valence shell. यही मैंने बोला, एक एटम को <coughs> अपने वैलेंस शेल में, किसमें सर? वैलेंस शेल में मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन करने हैं। कितने करने हैं? मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन। अब उसके पास दो तरीके हैं, या तो वो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन कर ले, या तो वो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन कर ले, या तो वो भैया शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कर ले। क्या कर ले भैया? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन कर ले। यही तरकीब है जिससे वो मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन कर सकता है? आठ आठ आठ। और जैसे ही वो आठ इलेक्ट्रॉन कर लेगा सर जी उसका ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। और इसी रूल को कहा गया था क्या? Octet rule. क्या कहा गया था? Octet rule. फिर याद है मैंने जब कहानी बताई थी, ये चचा बहुत तेज भगे थे क्योंकि इन चचा की लिमिटेशंस आ गई थी। इस चचा की क्या आ गई थी? लिमिटेशंस आ गई थी। हमने कहा ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं है, पहले इतना नोट डाउन करेंगे जितना मैंने क्या करा है, अंडरलाइन करा है, फिर अपन आगे देखेंगे। जल्दी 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 हुआ, चलो। <clears throat> Octet rule explains chemical bond formation depending upon the nature of the element. इसी के वजह से अपन को समझ में आया था कौन सा बॉन्ड ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन करता है, मतलब कौन सा एलिमेंट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन करता है और कौन सा एलिमेंट शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन करता है। ये बात अपन को समझ में आ गई थी। ये इसके सिग्निफिकेंस है, मतलब इससे ये बात तो समझ में आ गई थी कि भैया कौन सा एलिमेंट आयोनिक बॉन्ड बनाएगा और कौन सा एलिमेंट कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा। ये बात आपको थोड़ी सी समझ में आनी चाहिए। ये इंपॉर्टेंट बात थी सर कि कौन सा एलिमेंट आयनिक बॉन्ड बनाएगा और कौन सा एलिमेंट क्या बनाएगा, कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा। ये बात किसने बता दी थी भैया? ऑक्टेट साहब ने। ऑक्टेट रूल ने ये चीज अपन को क्लियर कर दी थी। ऑक्टेट रूल ने ये चीज अपन को क्या कर दी थी? क्लियर कर दी थी बहुत अच्छे तरीके से। और हमने भी कहा था बहुत बढ़िया बात करी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पक्का क्लियर है। चलो चलो चलो, फिर है लिमिटेशंस, फिर है लिमिटेशंस, आ जाओ आगे। Octet rule fails to predict the relative stability and shape of the molecule. अब भैया ये कर ही तो रहा था, गोला गोला बना देता था, कहता था एक इलेक्ट्रॉन इधर एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन का इधर, ये लो भैया गोला गोला बन गए, सबकी ज्योमेट्री में गोला गोला बना देता था। तो भैया इसने कभी भी किसी मॉलिक्यूल की किसी मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री नहीं बताई थी, किसी भी मॉलिक्यूल का शेप नहीं बताया था। ये इसका पहला ड्रॉबैक था सर, ये मैंने तब भी आपको समझाया था। कहता था गोला गोला कर दो, गोला गोला हो जाएगा। गोला गोला क्या करने को बोल रहा था भाई? फिर ये बहुत तेज भगा था जैसे किसी ने इसको पकड़ा था कि गोला गोला नहीं होता। और ये शेप और ज्योमेट्री कौन लेके आया था सर? हमारे सबसे बढ़िया थ्योरी आई थी मार्केट में जिसका नाम है वीएसईपीआर थ्योरी, उसने शेप बताया था।
उसने शेप बताया था, ठीक है। फिर आगे, it is based on the inert gases nature of noble gas. इसने कहा था भैया नोबल गैस कभी भी रिएक्ट नहीं करती, जो नोबल गैस होती हैं वो जिंदगी में कभी भी रिएक्ट नहीं करेंगी, कुछ भी हो जाए। नोबल गैस जो होती है वो इनर्ट होती हैं। क्या होती है सर जी? इनर्ट होती है। इनर्ट का मतलब समझते हो, कभी भी किसी से रिएक्शन शो नहीं करती। तो हमने कहा अच्छी बात है, इनर्ट का मतलब यही होता है कभी जिंदगी में रिएक्शन शो नहीं करेंगी। लेकिन सर ये पता चला कि क्रिप्टॉन बना लेता है कंपाउंड, जिनॉन बना लेता है कंपाउंड, ये सब कंपाउंड्स बना रहे थे। कौन बना रहा था? क्रिप्टॉन और जिनॉन कंपाउंड्स बना रहे थे। तो फिर किसी ने पूछा क्यों चचा ये क्या हो रहा है? तो चचा ने बोला भैया हमको नहीं पता, हमारे हिसाब से तो कोई भी कंपाउंड नहीं बनाता है। फिर उसके बाद कुछ नहीं बोल पाए, चुपचाप रह गए और चुपचाप बोल के दौड़ लगा दी इनने। तो ये बात पता चली कि some gases, some inert gases says krypton and xenon forms compound like KrF2, XeF2 etcetera. ये दो लिमिटेशंस इसके हो चुके थे। हमने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात थोड़ी, आगे देख लेते हैं और क्या है, और भी लिमिटेशंस थे। पहले इतना नोट डाउन करो फिर आगे बात करते हैं। जल्दी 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 सर जल्दी <coughs> हो गया। चलो अब देखो, for elements beyond the third period the octet rule can not be applied, element present beyond more than eight valence electron surrounding the central atom. हमने ये भी देखा था, अभी इनने क्या कहा था भैया, ऑक्टेट रूल का मतलब होता है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए थे, आठ। लेकिन ये गलत हो गया था, कुछ कंपाउंड में आठ से कम भी हो रहे थे, जिसमें कम हो रहे थे उसको अपन कह रहे थे इनकम्प्लीट ऑक्टेट, और कुछ में आठ से ज्यादा हो रहे थे, फॉर एन एग्जांपल PCl5, इसमें फॉस्फोरस के पास हो रहे थे दस, SF6 इसके पास हो रहे थे सल्फर के पास बारह, तो उसको कहा अपन ने एक्सपेंडेड ऑक्टेट। ऑल्दो ये कंपाउंड मार्केट में एग्जिस्ट कर रहे थे, तो हमने तो कहा भैया ये जरूरी थोड़ी है कि आठ ही होना चाहिए, तो भैया ये फिर चुप हो गया कि नहीं यार भैया आठ ही होना चाहिए, आठ ही होना चाहिए। फिर जैसे ये दो चीजें इनके सामने रखी तो ये चुप हो गए, कुछ नहीं बोल पाए, कुछ भी नहीं बोल पाए। ये देखिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, तो भैया इधर फॉस्फोरस के पास टोटल टेन इलेक्ट्रॉन्स है, होने कितने चाहिए थे आठ इसके अकॉर्डिंग, लेकिन दस हो गए। इधर देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, तो भैया इधर सल्फर के पास कितने हो गए भैया, बारह इलेक्ट्रॉन हो गए। कितने हो गए, बारह इलेक्ट्रॉन हो गए। तो कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, कोई प्रॉब्लम हुई नहीं। जब प्रॉब्लम हुई नहीं तो क्या प्रॉब्लम की बात है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। <laughs> मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कंफ्यूज नहीं करते हैं आपको। चलिए चलिए चलिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी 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 करो, जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी।
जल्दी जल्दी, फिर आगे देखते हैं और क्या था। जल्दी करो जल्दी। चलो क्लियर है ये भी। चलो अगला देखो, ये देखिए सर, ये देखिए, ये देखो, पहले नीचे वाला पढ़ेंगे। If a compound has less than 8 electron surrounded by the central atom then the octet rule cannot be applied to this compound. Example BeH2, AlCl3, और ये ऑक्टेट रूल को फिर फॉलो नहीं करता, ये हो जाता है इनकम्प्लीट ऑक्टेट, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। और इसका एग्जांपल देखो, सबसे बढ़िया दिखाता हूं, AlCl3, इनने भी बनाया हुआ है, मैं वही दिखाऊंगा, अच्छा एग्जांपल है वो। एल्यूमिनियम के पास होते हैं 3 इलेक्ट्रॉन, क्लोरीन को एक एक चाहिए होता है। तो देखो आ जाओ आ जाओ, ठीक है, ये देखो, तो टोटल इसमें कितने इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं, 6 इलेक्ट्रॉन। कितने हो रहे हैं सर जी, 6, और होने कितने चाहिए थे, 8। तो इसी को कहते हैं अपन इनकम्प्लीट ऑक्टेट। क्या कहते हैं सर इसी को, इनकम्प्लीट ऑक्टेट। ये सब मैंने आपको तब भी करवाया हुआ है। पहले इसका, इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर ऊपर वाले को दिखाता हूं। ऊपर वाला और मजेदार है, ऊपर वाला और मजेदार है। जल्दी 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 हो गया। चलो अब देखो, अभी तक अगर आप देखोगे तो किसी के पास 4 इलेक्ट्रॉन हो रहे थे, 6 हो रहे थे, 8 हो रहे थे, 10 हो रहे थे, 12 हो रहे थे। मतलब अभी तक ऑक्टेट रूल में जो भी चल रहा था सब इवन नंबर में चल रहा था सर। सब लोग के पास जो इलेक्ट्रॉन्स थे वो कैसे थे बेटा, इवन नंबर में थे। लेकिन सर अब आ गया ऑड में भी लफड़ा। मैंने कहा लो भाई अब क्या ही करोगे, ऑड में आ गया। कैसे आ गया सर? सर एनओ को देखिए, एनओ को देखिए, नाइट्रोजन ऑक्सीजन के बीच में बनता है डबल बॉन्ड। <clears throat> इसके पास तो भैया 5 इलेक्ट्रॉन होते थे, इसके पास कितने होते हैं, 6 होते हैं। अब जरा ध्यान से देखो, अगर मैं नाइट्रोजन के काउंट करूं तो 3, 4, 5, 6 और 7, मतलब नाइट्रोजन के पास टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो रहे हैं सर, 7 इलेक्ट्रॉन्स हो रहे हैं। और it is a odd number, it is a odd number. और ऑक्टेट रूल ने यही कहा था कि भैया इवन होंगे, क्या होंगे, इवन होंगे। लेकिन ऑड भी दिखने लगा, क्या दिखने लगा भैया, ऑड भी दिखने लगा। और अगर NO2 की बात करें, किसकी बात करें, NO2 की, सर रुकिए ना, यही लिखेंगे ना, इतना नीचे क्यों आ रहा है, यही लिखेंगे ना, किसकी बात कर रहे हैं? NO2 की। तो अब NO2 में क्या होता है? <coughs> डबल बॉन्ड इधर, सिंगल बॉन्ड इधर, यही होता है। अब ध्यान से देखो भैया, नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तीन हो गए। अभी मैं चार्जेस नहीं लगा रहा हूं, ऐसे ही आपको बताता हूं। देखो काउंट करो, दो चार छह और दो आठ, ये हो गए। लेकिन अब इस ऑक्सीजन के देखो, ये चार हो गए, ये पांच छह सात आठ। अब इस वाले ऑक्सीजन के देखना, ये आप चेक करिए भैया, आप चेक करिए, आप चेक करिए, क्योंकि भैया इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया है। किसने लिया हुआ है देखिए। अब क्या हुआ, इसके पास छह तो हो नहीं सकते थे भैया, एक दो तीन चार पांच छह, मतलब एक इलेक्ट्रॉन आपने ज्यादा बना दिया, ये लो। लेकिन लेना पड़ेगा, क्यों लेना पड़ेगा सर? नहीं तो उसके पास कम हो जाएंगे। तो वो किससे मांगता है? इससे मांगता है। जब इससे मांगता है तो इसके पास ये एक इलेक्ट्रॉन आ गया, एक आ गया तो इसके ऊपर माइनस साइन हुआ, और इसके पास से एक कम हो जाएगा, और इसके पास कौन सा हो गया? प्लस हो गया। अब काउंट करो, दो चार छह और एक सात, क्या करोगे अब आप? फिर से क्या आ गया? ऑड नंबर आ गया। तो सर ये ऑड नंबर वाला लफड़ा भी देखने को मिल रहा था। For atom in a molecule having an odd number of electron the octet rule is not applied. Example for NO2 और NO octet rule is not applicable. तो ये सारे वो एग्जांपल्स हैं सर, वो लिमिटेशन है जो ऑक्टेट रूल को फेल कर रहे थे। क्या कर रहे थे सर? फेल कर रहे थे। ये ऑक्टेट रूल को क्या कर रहे थे सर जी? फेल कर रहे थे। तो हमने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, फेल हो रहा है तो होने दो, <coughs> फेल हो रहा है तो होने दो, क्या कर सकते हैं हम, क्या करोगे भाई, अगर हो रहा है फेल तो होने दो, ठीक है। चलो जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी। चलो भैया कोई दिक्कत तो नहीं। तो ये था ऑक्टेट रूल के कर्म जो बिगड़ गए थे, जिसके चलते ये सारे ड्रॉबैक हो गए थे, और कोई दिक्कत की बात नहीं। बढ़े आगे, चलो चलो सर, चलो अगले क्वेश्चन की ओर। Question number six, what are the favourable factors for the formation of ionic bond? Sir पहले तो आयनिक बॉन्ड को समझ लो, क्या बोलता है आयनिक बॉन्ड। सर बहुत तगड़ा बॉन्ड है, मेरा फेवरेट था NaCl। हाँ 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 सर बहुत बढ़िया। सर आयनिक बॉन्ड बनता कब है? सर आयनिक बॉन्ड बनता कब है? मजेदार बात तो ये है सर, आयनिक बॉन्ड जब बनता है जब ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। जब क्या होता है सर? ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, तब जाके आपको आयनिक बॉन्ड की शक्ल देखने को मिलेगी। अच्छा सर तब मिलेगी आयनिक बॉन्ड? हाँ भैया तब दिखेगी। एग्जाम्पल दिखा दो सर। सर Na ग्यारहवा होता है sir, sir one S two, two S two, हाँ थ्री एस वन। अब ये देखिए सर, सर इसके आखिरी में एक इलेक्ट्रॉन है, ये लूज करेगा, और अगर ये इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, इजीली लूज कर देगा सर, इजीली लूज का मतलब होता है जब इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगी तो ये आसानी से इलेक्ट्रॉन का बलिदान दे देगा। जा मैंने तुझे रिया किया, जा आज से जी ले तू अपनी, जा सिमरन जा, और उसको भगा देगा। जैसे ही चला गया तो भैया उसके ऊपर आ जाएगा Na plus, Na plus. अब ये बन चुका है क्या, केटायन। क्या बन गया है सर, केटायन। अब बारी किसकी, अब बारी है भैया क्लोरीन की। क्लोरीन क्या होता है, 17, one S two, two S two, two P six, three S two, three P five. Sir इसको कितने चाहिए? सर सर इसको तो एक चाहिए। तो जा कबूतर जा, जा सिमरन जा, उसी सिमरन को भाई ने बुला लिया था। आ जाइए सिमरन जी आ जाइए, क्योंकि आप एक और आ जाएंगे तो हमारे पास छह इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो भैया जैसे ही एक को ले लेगा तो ये बन जाएगा सर एनायन, और कैसे बनेगा, Cl माइनस, इसको कहते हैं एनायन। आप देखो सर, ये पॉजिटिव बोलेगा तुरुरु तुरुरु तुरुरु, ये क्लोरीन बोलेगा जी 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 जी, ये फिर बोलेगा तुरुरु तुरुरु तु तुरुरु, और दोनों के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बनेगा, और Na प्लस अट्रैक्ट कर रहा है Cl माइनस को, Cl माइनस भी अट्रैक्ट कर रहा है Na प्लस को, और दोनों के बीच में एक बॉन्ड बनेगा जिसको अपन कहते हैं NaCl, और इसी बॉन्ड को कहा जाता है आयोनिक बॉन्ड। हाँ सर ये बॉन्ड तो हमें पता था, आपने बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ाया था जब आपने लाइव सेशन में हमें बताया था, यहां पर एक लड़का था एक लड़की थी, दिल निकाल के रख दिया था सर सामने, आपने ऐसी बात हमें करके दिखाई थी, याद है क्या नहीं? अगर याद हो तो एक बार लिख दो सर चमका, सर चमका के नहीं चमका? जी सर चमक गया। सर क्या आप बताएं और हमें समझ में ना आए, ऐसा हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। <coughs> तो ये थी सर किसके बारे में, आयनिक बॉन्ड के बारे में बात, ठीक है। पहले इसका नोट डाउन करो, फिर मैं बताता हूं कौन कौन से फैक्टर हैं जो भैया ये बताएंगे कि आयनिक बॉन्ड जल्दी बनेगा। जल्दी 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 हो गया, चलो सर पहला factor ionization energy. Sir ionization energy जो है ना वो होनी चाहिए कम, लो। क्यों? अगर आयोनाइजेशन एनर्जी कम होगी तो सर इलेक्ट्रॉन जल्दी निकल जाएगा, और अगर इलेक्ट्रॉन जल्दी हो जाएगा तो कैटायन जल्दी बनेगा। जो कैटायन है वो जल्दी बन जाएगा, कैटायन जो है वो क्या बन जाएगा, जल्दी बन जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। तो जो कैटायन का फॉर्मेशन है वो इजी हो जाएगा।
कैटायन का फॉर्मेशन इजीली हो जाएगा। बात समझ रहे हैं? तो पहला जो होता है वो होता है कि आयनाइजेशन एनर्जी कैसी होनी चाहिए? कम होनी चाहिए। आयनाइजेशन एनर्जी कैसी होनी चाहिए? कम। चलिए भैया, तो सेकंड फैक्टर क्या बोलता है सर? सेकंड कौन है? अरे सेकंड है इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। अच्छा सर ये भी है, हाँ। अरे यार ये स्पेलिंग बड़ी दिक्कत दे रही है। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सर ये होनी चाहिए हाई। सर ये हाई क्यों होनी चाहिए? अरे बाबू आपको इलेक्ट्रॉन को गेन करना है, अगर आप इलेक्ट्रॉन को गेन नहीं करोगे तो एनायन नहीं बनेगा, और जितनी ज्यादा एनर्जी दोगे उतने ज्यादा चांसेस है किसके बनने के? एनायन बनने के। हाँ सर, सर सर ये आपने तब भी बनाया था, एनायन फॉर्मेशन इजीली हो जाएगा अगर आपकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज्यादा होगी। तीसरा सर, सर अचूक निशाना लैटिस एनर्जी, जितनी ज्यादा लैटिस एनर्जी होगी उतना स्ट्रांग आपका आयनिक बॉन्ड होगा, उतना स्ट्रांग आपका आयनिक, उतना स्ट्रांग आपका आयनिक बॉन्ड होगा, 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 होगा। ये तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तीन इंपॉर्टेंट फेवरेबल कंडीशन है जो होनी चाहिए किसकी? आयनिक बॉन्ड की। किसकी होनी चाहिए सर? आयनिक बॉन्ड की। फटाफट नोट डाउन कर लो, जल्दी फटाफट नोट डाउन कर लो, जल्दी जल्दी जल्दी। <coughs> हुआ? चलो अब ये देखो, the formation of ionic bond takes place through the transfer of one or more electron from one atom to another. Thus, ionic bond formation depends on the flexibility of neutral atom to lose or gain electron. The formation of ionic bond are depends on the lattice energy of the compound which is formed. ठीक है, यही बताया मैंने। The factors that are, the factors that are, the factors that are, आगे पढ़ेंगे, the factors that are favorable for the ionic bond formation. कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं? <coughs> High electron affinity of atoms of non metal, वही बताया था, जितनी ज्यादा एफिनिटी होगी इलेक्ट्रॉन को जल्दी गेन करने की क्षमता, वही non metal. High lattice energy of the compound which is form, lattice energy ज्यादा होनी चाहिए। और देखिए low ionization energy of metal, क्योंकि जितनी कम लैटिस आयनाइजेशन एनर्जी होगी उतना जल्दी कैटायन बनेगा, जितनी ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होगी उतना जल्दी एनायन बनेगा, और इधर क्या बनेगा सर? कैटायन बनेगा।
और सेकंड वाले में क्या होगा सर जी, लैटिस एनर्जी जितनी ज्यादा रहेगी उतना स्ट्रांग आपका बॉन्ड बनेगा सर, उतना स्ट्रांग आपका बॉन्ड बनेगा। ये तीनों कंडीशन आपको याद होनी चाहिए। जल्दी नोट डाउन करिए, फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आ जाओ आ जाओ जल्दी जल्दी <coughs> जल्दी चलो। आज थोड़े थ्योरेटिकल क्वेश्चंस हैं यहां पर, डायग्राम वाले हैं, जैसा कि होता भी है हर बार में यही होता है। हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं? बढ़े आगे चलो। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है सर? ओ my God, हम्म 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 ये तो फंसा दिया इसने मेरे को। क्यों फंसा दिया सर? फंस गए क्या आप? ऐसे कैसे फंस जाओगे सर? सर बोल रहा है शेप बता दो, बोल रहा है शेप बता दो of the following molecule using VSEPR theory model. मतलब वीएसईपीआर के अकॉर्डिंग इन सबके शेप बता दो आप। तो चलिए, according to VSEPR theory, according to VSEPR theory, ठीक है, अकॉर्डिंग टू वीएसईपीआर थ्योरी, पहला BeCl2, क्या है सर? BeCl2 बना देंगे सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हमें सिखाया है आपने सर। बेरिलियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं सर जी? दो। क्लोरीन के पास सर उसको एक ही लेना होता है तो एक ही दिखाएंगे, ये देखो। और देखिए सर आपने पढ़ाया था ये बॉन्ड बनेगा, और ये बॉन्ड बनाए तो सर ये क्या हो जाएगा 180 डिग्री। और 180 डिग्री जब भी होता है सर, इस शेप का नाम दिया था आपने, इस शेप का नाम दिया था आपने, क्या नाम दिया था सर? पढ़ाया हुआ है, बहुत मजेदार पढ़ाया था आपने, लीनियर शेप सर। सर क्या नाम दिया था? Linear shape sir. Sir क्या नाम दिया था? Linear shape. हमने कहा बहुत बढ़िया, ठीक है, धन्यवाद सर, धन्यवाद। चलो कुछ तो याद है आपको। ये क्या हो गया भाई? ये तो कलरफुल हो गया, ये तो कलरफुल हो गया, इस पे क्लिक हो गया था भाई यार, ये तो कलरफुल हो गया है, कितना बढ़िया लग रहा है, है ना। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हो गया है तो हो गया भाई कलरफुल। हम्म हम्म हम्म। अब वो कैसे हो गया वो मेरे को भी नहीं पता, लेकिन हो गया है, बस इतना बोल सकते हैं अपन, कलरफुल हो गया है। अबे थोड़ा छोड़ा, थोड़ा छोटा और हो जाना, नाटक क्यों कर रहा है? चलो भाई कोई बात नहीं, दिख रहा है, विजिबल है, कोई दिक्कत तो नहीं? विजिबल है क्या नहीं पहले वो देख लेते हैं, नहीं तो एक और बार बनाना पड़ जाएगा सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है सर, ठीक है।
ठीक है ठीक है, चलो एक और बार बना लेते हैं, क्योंकि भैया वो कुछ अलग ही हो गया था, ये मेरे को भी सीखना पड़ेगा क्या हुआ था। ठीक है, बेरिलियम के पास दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, क्लोरीन के पास भी एक होता है। देखिए चलिए जोड़िए, कितना है 180 डिग्री और लीनियर शेप, क्या है लीनियर शेप। चलो अब नहीं होगा भाई यार, हर बार थोड़ी होगा ये, हर बार थोड़ी होगा, हर बार थोड़ी हार जाएंगे हम उससे, है ना, हर बार थोड़ी हार जाएंगे। चलो सेकंड वाला सर, सर सेकंड वाला बना के दिखाओ ना। अरे मैंने कहा भाई सब बना देगा मैं, सब आता है मेरे को। BCl3 sir, sir BCl3 ये तो बच्चों वाला दे दिया आपको, मैंने कहा मारूंगा अभी, ये एक, ये, ये। चलो सर, सर क्लोरीन आ जाएगा ऊपर, आपको पता ही होगा, हमको सब पता है भाई, हमको सब पता है, हर खेल खेल चुका हूं। ये देखो सर दिख रहा है, और सर एंगल भी आपको पता है 120 डिग्री। कितना सर? 120 डिग्री। और आपको याद हो तो सर इस शेप का आपने नाम भी बताया था, बहुत तगड़ा, क्या बताया था सर, क्या नाम बताया था, बताएंगे क्या? मैंने कहा यार चलो बता देते हैं, ट्राइगोनल प्लानर। क्या बताया था? ट्राइगोनल प्लानर। क्या बताया था सर जी? Trigonal planar. कोई दिक्कत? ये दो हो गए सर। सर तीसरा आता है SiCl4, तीसरा आता है SiCl4। Sir याद है सिलिकॉन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सर जी चार होते हैं, आपको पता होगा, कार्बन का ही भाई है ये। मैंने कहा अच्छा देखो जरा इसका शेप याद है सर? अरे मेरे को सबके याद है सर, आपको याद है क्या नहीं ये बताओ। चलो मुझसे पहले बनाना है सबको, मुझसे पहले बनाना है भैया सबको, ध्यान से देखेंगे, मुझसे पहले तैयार करेंगे सब लोग, मुझसे पहले तैयार करेंगे आप सब लोग। एक बॉन्ड ये है, एक बॉन्ड ये है, एक बॉन्ड ये है और एक बॉन्ड ये है। आप देखो सर, आप देखो सर, ये जुड़ गया, ये जुड़ गया, ये जुड़ गया, ये जुड़ गया। ये जो है इस शेप का नाम आपको याद होगा, टेट्राहेड्रल शेप। क्या है सर? टेट्राहेड्रल शेप। ये बात आपको पता होनी चाहिए, अपन ने इसके बारे में पढ़ा है। ये CH4 का शेप है सर, किसका शेप है? CH4 का। इसको कहते हैं टेट्राहेड्रल शेप। किसने दिया था? VSEPR theory ने दिया था। VSEPR theory ने ये चीज हमें बताई थी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए सर आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। कौन सा है सर आगे? सर आगे वाला जो है ना, उसके लिए मेरे को थोड़ा इनको कंप्रेस करके लाना पड़ेगा, पूरा ही कंप्रेस करना पड़ेगा सर, पूरा ही कंप्रेस कर दे क्या सर? ठीक है चलो बेटा, चलो चलो, बस मेरे को ये बता दो दिख रहा है पूरा क्या नहीं दिख रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है देखने में? विजिबल है, बढ़िया, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है क्या नहीं आ रहा है? समझ में आ रहा है? चलो ठीक है। अब अगला sir A S F five. Sir देखो घबराने का नहीं, मैं हूं ना, अपन है ना, बाबू मुशाय, टेंशन की बात नहीं है। चलो आपको पता ही है, अपन तो ऐसे ही पढ़ाते हैं एकदम मस्ती मजाक में, पढ़ाई को सीरियसली वे में नहीं पढ़ने का, <coughs> पढ़ना है सीरियस पढ़ना है, लेकिन मजे में पढ़ना है। मजा में पढ़ोगे ना मजा भी आएगा और काम भी हो जाएगा। सर एक बात याद रखो, मैं हमेशा आपको कहता हूं इसको एंटरटेनमेंट की तरह याद रखो। किसकी तरह? एंटरटेनमेंट। क्योंकि सर अगर आप एंटरटेनमेंट करते हो, एंटरटेनमेंट की तरह, जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, आप मूवी देखने जाते हो, आपको मूवी आधी याद हो जाती है। क्यों? क्योंकि आप इंटरेस्ट लेवल इतना ज्यादा होता है, चीजें याद होने लगती है। मैं कहता हूं उतना ही इंटरेस्ट लेवल यहां दिखा दो, पूरी पिक्चर याद हो जाएगी। और यहां की पिक्चर याद हो गई तो जिंदगी की पिक्चर बहुत तगड़ी हो जाएगी। और एक बार जिंदगी की पिक्चर तगड़ी हो गई फिर तो खेल खत्म, तू कहां मैं कहां, वही वाली बात हो जाएगी। सर आर्सेनिक कौन सी फैमिली का आदमी है? सर आर्सेनिक पता है <clears throat> हमारे नेपाल पाकिस्तान के साथ वाला है। ये कौन है sir? Nepal Pakistan. Sir nitrogen phosphorus इनकी फैमिली का है। <clears throat> इनकी फैमिली में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं सर आखिरी में, मतलब ये पांच बॉन्ड बनाएगा। इसको तो बढ़िया डिजाइन से बनाया था सर, अगर आपको याद हो तो। मेरा फेवरेट है सर ये डायग्राम तो, ये डायग्राम तो मेरा फेवरेट है। ये आ गया आर्सेनिक, ठीक है। पांच फ्लोरीन, एक, ये दो, ये तीन, ये चार और ये पांच, दिख रहा है? बहुत बढ़िया सर। इसमें अगर आप चाहो तो देख भी सकते हो, इसमें क्या बनता है सर? ट्रायंगल बनते हैं, एक पिरामिड ऊपर बनता है। हाँ हाँ, ये वाला नहीं, ये वाला कलर नहीं, दूसरा कलर लेना पड़ेगा और ऊपर पहले आर्सेनिक को ऊपर भगाना पड़ेगा, तभी काम बनेगा। इनको थोड़ा सा ऊपर कंप्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग अगर अलग नहीं होंगे ना सही नहीं दिखेंगे। हाँ अब देखो, अब देखो ये वाला जो है ना, ये इससे कनेक्टेड होता है, ये इससे, तो एक ट्रायंगल ऊपर, एक ट्रायंगल ऊपर और एक ट्रायंगल नीचे, ये और एक यहां से, एक ट्रायंगल ऊपर और एक ट्रायंगल नीचे, दो पिरामिड बनते हैं भैया, दो पिरामिड बनते हैं। और एक ऐसा पिरामिड जिसका बेस कैसा है, ट्राइगोनल। तो trigonal, trigonal bipyramidal, trigonal bipyramidal, ये बात याद रखना। क्या होता है? ट्राइगोनल बाय पिरामिडल, ये बनता है सर जी। कितना बढ़िया डायग्राम है, कितना बढ़िया डायग्राम है, मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो फटाफट नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ते हैं। अभी तो दो बाकी है सर, अभी तो पिक्चर बाकी है, पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, पिक्चर बाकी है। <coughs> जल्दी जल्दी, हो गया, हो गया। चलो दो के लिए हटा दूं, ये पहले वाले दो हटा रहा हूं। चलो सर क्या है, H2S, सब बढ़िया है ये भी। <coughs> सर सल्फर के पास पता है छह इलेक्ट्रॉन होते हैं, कितने होते हैं? छह। अब देखो छह में दो तो लोन पेयर हो जाते हैं, ये देखो कान, रैबिट के दो कान, खरगोश के दो कान बन गए, और एक नीचे हाइड्रोजन और एक नीचे हाइड्रोजन। और इसका शेप पता है कैसे पता लगाओगे? ये कानों को छुपा दो, कानों को छुपा दोगे तो उल्टा नहीं दिख रहा, वी दिख रहा है, तो इसको अपन बोलते हैं बैंड शेप। क्या बोलते हैं? Bend shape. इसको एक और नाम से जानते हैं एंगुलर शेप या फिर वी शेप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बैंड शेप, एंगुलर शेप या फिर वी शेप बोलते हैं। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इस तरीके का कान टाइप का बन जाता है। सर वाटर का भी यही होता है, same as water, same as water, water का शेप भी ऐसा ही होता है। ये किसका है सर? H2S का। चलो जल्दी नोट डाउन करो। फिर बारी है PH3 की, फिर बारी है PH3 की, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। फिर बारी है PH3 की। चलो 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 चलो। सर मैं चाहता हूं <coughs> हर क्वेश्चन क्यों करवाया जाए, PH3 का शेप क्या होगा वो तो मैं बना देता हूं, लेकिन डायग्राम का नाम क्या होगा वो आप बताएंगे। ठीक है, चलो फॉस्फोरस के पास होते हैं बेटा पांच इलेक्ट्रॉन, तो दो तो ये रखे और तीन बॉन्ड बना लेगा, एक दो और ये तीन। चलो भैया डायग्राम तो बन गया है, लेकिन इसका नाम आप लोग बताएंगे, इसका नाम आप लोग बताएंगे सर।
इसका नाम आप लोग बताएंगे, इसका नाम आप लोग बताएंगे। नेम प्लीज भाई, कैमरामैन फोकस करो, बच्चे लोग इसका नाम बताने वाले हैं। नेम प्लीज भाई साहब, नेम भैया मैं चेक करेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का पीएच थ्री का नाम अगर मेरे को नहीं मिला, समझ सकते हो उड़ा डालूंगा। जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी <coughs> जल्दी भैया। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ होता है समाप्त, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ होता है समाप्त। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? क्वेश्चन नंबर सेवेंथ होता है समाप्त, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ होता है समाप्त। आगे बढ़े, बढ़ेंगे नहीं बढ़े? चलो सर क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। <clears throat> चलिए चलिए सर, चमका के नहीं चमका? चलो एक बार भाई डाल दो यार, चमका के नहीं चमका, जल्दी जल्दी जल्दी। अगर चमक गया हो तो बता दो, जल्दी जल्दी लिखेंगे सब लोग चमका। चलो भैया बहुत शानदार बात करने वाले हैं आज अपन, और बहुत मजेदार बात करने वाले हैं। क्या बात करने वाले हो सर? सर देखिए क्वेश्चन कितना बढ़िया है। Although geometries of NH3 and H2O <coughs> molecules are distorted tetrahedral, ठीक है सर, डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल का मतलब टेट्राहेड्रल थोड़ा सा बिगड़ गया है, थोड़ा टूट फूट गया है, वैसी कुछ कहना चाह रहा है। कह रहा है bond angle in water is less than ammonia, discuss करो। मैंने कहा कर देंगे डिस्कस, कोई दिक्कत थोड़ी, आ जाओ सर। पहले अमोनिया को देख लेते हैं। अमोनिया के नाइट्रोजन में पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं सर, और जो हाइड्रोजन होता है सर उसके पास सिंगल इलेक्ट्रॉन होते हैं। जो हाइड्रोजन होता है उसके पास सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये देखिए इस तरीके का बॉन्ड बनता है, ठीक है, और ये एक होता है लोन पेयर, दिख रहा है। अब इसका जो बॉन्ड एंगल होता है ना भैया, आप सबको पढ़ाया है मैंने, <coughs> 107 डिग्री होता है। और क्यों होता है सर? रीजन है ना, रीजन है ना सर, क्यों होता है 107 डिग्री? 107 डिग्री क्यों होता है? ये रीजन है ना 107 डिग्री का। क्या रीजन है भैया? अब देखो बहुत शानदार, क्योंकि सर यहां पर जो हमारे बॉन्ड्स हैं, नंबर ऑफ बॉन्ड्स है वो कितने हैं? तीन। <coughs> जो लोन पेयर है वो कितने हैं? एक है। कितने हैं? एक। अब चलो भाई के पास थोड़ा, भाई करने चले, भाई करने चलते हैं। H two O, एक लोन पेयर, दूसरा लोन पेयर। अब समझो सर, एक हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर। अब पता है इसका बॉन्ड एंगल कितना होता है? हाँ सर बताओ ना कितना होता है। सर इसका होता है 104.5 डिग्री। सर कम क्यों है? क्योंकि भैया इसके पास दो लोन पेयर है ना। अरे तो सर दो लोन पेयर पे क्या दिक्कत आ रही है? दो लोन पेयर हैं और दो बॉन्ड पेयर है, क्या दिक्कत आ रही है सर इसमें? <coughs> हमने पढ़ा था ना, लोन पेयर लोन पेयर के बीच में रिपल्शन ज्यादा होता है। ये एक दूसरे को लात मार रहे होंगे, चल बे चल तू नीचे चल, चल तू नीचे चल। तो ये जो ऐसा था कौन सा ये, अब इन पे ऊपर से प्रेशर लग रहा होगा, ये धक्का दे रहा होगा, ये भी धक्का, तो ये और छोटा हो जाएगा। छोटा हो गया तो बॉन्ड एंगल कैसा हो गया सर? कम हो गया। इधर पे इतना नहीं है क्योंकि सर सिर्फ एक ही लोन पेयर है, सिर्फ एक लोन पेयर है, और लोन पेयर लोन पेयर में repulsion, lone pair lone pair में रिपल्शन ज्यादा होता है as compare to lone pair bond pair में। ये आपको पता होना चाहिए। लोन पेयर लोन पेयर में as compare to bond pair के रिपल्शन कैसा होता है? हाँ हाँ, फिर वही गलती हो गई यार, ये एक और बार लिखते हैं, वो ऊपर टच हो जा रहा है sir. Lone pair lone pair में जो रिपल्शन है वो ज्यादा है लोन पेयर बॉन्ड पेयर में। ये और भैया अगर आप जानते हो तो लोन पेयर का रिपल्शन कहां पर है भैया? ये वाटर में। और लोन पेयर बॉन्ड पेयर का कहां पर है? अमोनिया में। इसीलिए इसका बॉन्ड एंगल ज्यादा है और इसका बॉन्ड एंगल कम है। यही तो डिस्कस करना था, हो गया डिस्कस, क्या दिक्कत की बात है। मैंने क्या बोला भैया, अपन को डिस्कस करने में समय नहीं लगता, अपन को डिस्कस करने में समय नहीं लगता। चलो एक बार लिख लो, फिर देखते हैं भैया इनने क्या लिखा है, इनने क्या लिखा हुआ है वो भी देख लेंगे। बहुत बढ़िया चीज लिखी होगी, मानते हैं ये लोग तेज आदमी है, <clears throat> तेज आदमी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जल्दी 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 करेंगे, जल्दी जल्दी जल्दी। अच्छा हो गया, चलो ओके। <coughs> सर ये देखिए, The central atom of nitrogen in ammonia has one lone pair and has तीन बॉन्ड पेयर, यही था। <coughs> ऑक्सीजन के पास दो लोन पेयर और दो बॉन्ड पेयर, यही तो बात है। आगे, Thus these two lone pair of oxygen in the water molecule repel the two bond pair, बहुत ज्यादा रिपल्शन करेंगे। And this repulsion between the lone pair <coughs> and the bond pair <coughs> on oxygen atom in water is stronger than the repulsion between the lone pair and the bond pair in nitrogen atom of ammonia. Nitrogen में जो रिपल्शन आ रहा है और ऑक्सीजन में जो रिपल्शन आ रहा है, ऑक्सीजन में रिपल्शन ज्यादा है और लोन पेयर में और नाइट्रोजन में रिपल्शन कम है, इसीलिए bond angle of water is less as compare to ammonia even though they have distorted tetrahedral structure. दोनों का डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर होने के बाद भी वाटर में एंगल कम है, अमोनिया में एंगल ज्यादा है। चलो जल्दी नोट डाउन करेंगे। बहुत बढ़िया बात करी है ये मैंने, बहुत शानदार बात करी है ये मैंने। <coughs> जल्दी करेंगे सर, ये क्वेश्चन हो गया है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ करेंगे, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। कोई दिक्कत? अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, जल्दी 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 अगले क्वेश्चन की तरफ चलने वाले हैं। जल्दी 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 बढ़ो, जल्दी बढ़ो, जल्दी जल्दी हो गया। चलो next question, question number 9। How do you express the bond strength in terms of bond order? How do you express the bond strength in terms of bond order? अब समझो सर, एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूं। ये सिंगल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड है और ये ट्रिपल बॉन्ड है। अब समझना, ये आपके पास एक मार्कर है, यहां पर आपके पास दो मार्कर हो जाएंगे और यहां पर आपके पास तीन मार्कर हो जाएंगे। मुझे बस ये बता दो कौन जल्दी टूटेगा। सर ऑब्वियस सी बात है, एक का जल्दी टूटेगा, मतलब भैया इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम है, इसकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कम है। इधर पे बात करें, नहीं ऐसा लिख लो, ऐसा लिखो, ऐसा लिखो, बॉन्ड स्ट्रेंथ ए ए की बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या है आपकी? कम है। इधर पे इसकी ज्यादा है क्या नहीं? हाँ सर, डबल बॉन्ड से तो ज्यादा होगी क्योंकि दो मार्कर को तोड़ने में ज्यादा मेहनत लगेगी। फिर सबसे ज्यादा किसकी होगी सर? इसकी। क्यों? क्योंकि तीन मार्कर है सर, तोड़ने में बहुत ज्यादा जान लगेगी। बॉन्ड स्ट्रेंथ मतलब ताकत, और ताकत कब ज्यादा होगी? जब सर ट्रिपल बॉन्ड होगा। क्या होगा सर? ट्रिपल बॉन्ड होगा। हमने कहा अच्छी बात है। चलो बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है ये बताओ, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है ये बताओ। पढ़ाया है मैंने, पढ़ाया है मैंने भैया, बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है सर? बॉन्ड ऑर्डर का मतलब होता है number of bonds between the atoms. कितने बॉन्ड है सर? इसमें कितने हैं? एक दिख रहा है सर, इसकी बॉन्ड ऑर्डर वन है सर, इसकी कितनी है? टू है सर, इसकी कितनी है? थ्री है। तो बॉन्ड ऑर्डर कहां बढ़ रही है? इधर की तरफ। चलो, और सर ध्यान से देखो, जो बॉन्ड ऑर्डर का बढ़ने का तरीका है, जो तरीका बॉन्ड ऑर्डर का बढ़ने का है, वही तरीका बॉन्ड स्ट्रेंथ का भी है। देखिए जरा ध्यान से देखो, ध्यान से देखो सर, बॉन्ड ऑर्डर भी बढ़ रही है, single bond, double bond, triple bond, bond strength भी बढ़ रही है, single bond, double bond, triple bond. That means bond order जितनी ज्यादा होगी बॉन्ड स्ट्रेंथ भी उतनी ज्यादा होगी, बॉन्ड स्ट्रेंथ भी उतनी ज्यादा होगी। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ओके ओके, चलो जल्दी करो, कमिंग कमिंग कमिंग, जल्दी जल्दी जल्दी। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम? चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं सर? मजा आया कि नहीं आया? तो ये बात आपको याद रखनी है। चलो अब देख लेते हैं इनने क्या, इनने क्या लिखा है सर। वही the extent of bonding which occurs between two atom while forming a molecule is represented by bond strength. As the bond strength increases, the bond becomes stronger and the bond order increases. सीधी सी बात है sir, bond order is directly proportional to bond strength. बाकी गई चीजें भाड़ में, बाकी चीजें गई सर कहां पे? भाड़ में, मुझे उनसे मतलब नहीं है। इतनी बात याद रख लेना पक्का, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए फटाफट नोट डाउन करेंगे। <coughs> हो गया, ये था क्वेश्चन नंबर नाइन। अब देखते हैं sir question number ten. Sir define bond length, ये क्या होता है सर? ये बॉन्ड लेंथ मैंने आपको काफी बार बताया हुआ है। <coughs> जैसे देख लो, आपने देखा होगा अपन ने कोवेलेंट बॉन्ड बनाया था। क्या बनाया था? कोवेलेंट बॉन्ड। याद आया कैसे बनाया था कोवेलेंट बॉन्ड? ये एक बॉन्ड है, ये दूसरा है, और अपन जानते हैं कोवेलेंट बॉन्ड तो क्या करते हैं सर? ओवरलैपिंग करते हैं। ये देखो, ये ऐसे पक्की बात है। अब देखिए ये न्यूक्लियस और यहां भी न्यूक्लियस, इनके बीच में आप देखिए, ये देखिएगा, ये जो डिस्टेंस होता है ना सर, ये वाला, ये जो डिस्टेंस दिख रहा है दोनों न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस, किसका सर? दोनों न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस, ये दोनों न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस, इसी को अपन क्या कहते हैं सर जी? Bond length, bond length. ये बात हमेशा याद रखना। क्या कहते हैं सर इसको अपन? Bond length. क्लियर है बात यहां तक? इसी को कहते हैं अपन बॉन्ड लेंथ। और मैंने आपको कई सारे टर्म्स पढ़ाए, बॉन्ड लेंथ पढ़ाया है, फिर मैंने आपको बॉन्ड ऑर्डर भी पढ़ाया है, याद आया सर कि किसके बीच में कितने बॉन्ड्स होते हैं, वो बॉन्ड ऑर्डर होता है। जैसे कि अगर किसी के बीच में सिंगल बॉन्ड है, किसी के बीच में सिंगल बॉन्ड है, for an example A single bond A, तो इसमें जो बॉन्ड ऑर्डर है भैया कितने बॉन्ड है? एक, एक। आगे चलो, अगर मान लो भैया डबल बॉन्ड है तो बॉन्ड ऑर्डर कितनी हो जाएगी सर जी? हमने पढ़ा है टू टू। आगे चलो, अगर मान लो ट्रिपल बॉन्ड है तो बॉन्ड ऑर्डर कितनी हो जाएगी सर जी? बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगी थ्री। कितनी हो जाएगी सर? थ्री। थ्री हो गई इसकी बॉन्ड ऑर्डर। कितनी हो गई सर जी? थ्री हो गई इसकी बॉन्ड ऑर्डर। हमने कहा बहुत शानदार, हमने कहा बहुत बढ़िया, एक तरफा काम सर। लेकिन हमने पढ़ा था और मैंने आपको पढ़ाया भी था, जो बॉन्ड ऑर्डर होती है, जितनी ज्यादा बॉन्ड ऑर्डर होगी उतनी ज्यादा बॉन्ड स्ट्रेंथ होती है। ताकत, आ, क्या रहेगी सर? ताकत। मतलब अगर बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है स्ट्रेंथ भी क्या होगी? ज्यादा होगी। ट्रिपल बॉन्ड मजबूत, डबल बॉन्ड कमजोर, सिंगल बॉन्ड सबसे कमजोर। और सर अगर यहीं पर एक और चीज लिखूं मैं sir, inversely proportional to bond length, क्या sir? Inversely proportional to bond length, inversely proportional to bond length. यह बात आपको पता होनी चाहिए, यह बात आपको पता होनी चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है। Bond order is directly proportional to bond strength और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल या inversely proportional to bond length. Clear है बात? कोई दिक्कत? ये चीज आपको थोड़ी सी क्लियर होनी चाहिए। अगर क्लियर रहेगी तो मजेदार काम चलेगा और मजेदार दिखेगा भी काम। ठीक है, जल्दी नोट डाउन करेंगे, जल्दी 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 नोट डाउन करेंगे, एकदम जल्दी जल्दी। चलो देखो जल्दी, कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ। हो गया पक्का?
चलिए क्लियर करूं, देखिए सर क्या लिखा है, bond length is defined as the equilibrium distance between the nuclei of two bonded atom in a molecule. हाँ हाँ, अब वो पीछे आने के लिए पूरी लाइन जाएंगी पहले। ये देखो, यही था दो न्यूक्लियाई के बीच का डिस्टेंस। ये देखो ना, ये एक न्यूक्लियस, ये दूसरा न्यूक्लियस, इनके बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को अपन क्या कहते हैं, बॉन्ड लेंथ। क्या कहते हैं उसको अपन, बॉन्ड लेंथ। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, क्लियर कर दूं? चलो अब देखो एक और बार पढ़ लेते हैं। Bond length is defined as the equilibrium distance between the nuclei of two bonded atom in a molecule. तो ये होता है अपना क्या, बॉन्ड लेंथ। क्या होता है सर जी, बॉन्ड लेंथ। क्लियर है? एक बार मैं इसको हटा देता हूं, अच्छे से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, लीजिए स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, <clears throat> कोई प्रॉब्लम? चलिए तो बढ़े आगे सर जी, नेक्स्ट देखते क्या होने वाला है। ओ क्वेश्चन खत्म, टेन क्वेश्चंस हो गए, ये तो एंडिंग आ गई है। क्या करें सर, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, एंडिंग आ गई है तो चलता है चलता है चलता है। स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं, मजा आएगा सर जी, मजा आएगा। क्या स्टार्ट करने वाले सर, अब तो खत्म की बात आ गई। जी बिल्कुल सर, टोटल <coughs> क्वेश्चन ज्यादा है, फोर्टी क्वेश्चंस के अराउंड है। आज मैंने आपको फिर से टेन क्वेश्चन करवा दिए। मैंने कहा था सर दो तीन दिन रुकिए, मैं ये भी खत्म करवा दूंगा पक्का। मजा आया तो एक बार लिखेंगे चमका के नहीं चमका। सर चमक गया, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी फिर आप लोग ने मुझसे यहां पर वादा किया है कि सर यहां पर अपन अपनी फोटो लेके आएंगे। फोटो लाने के लिए सबसे अच्छा तरीका है सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी। अपन ने कहा था लेके आना है तो लेके आना है। Magnet Brains लगा है, मैं लगा हूं, बस आपको जुड़े रहना है, रोज आना है, रोज पढ़ाई करनी है, अपन देख लेंगे सर। और आप लोग बोल रहे थे सर थर्मोडायनेमिक्स चाहिए, बस ये खत्म हो जाए ncert, इसके बाद मैं आपको थर्मोडायनेमिक्स का चैप्टर लेके आ रहा हूं। NCERT सॉल्यूशन खत्म हो जाए Chapter 4 के, फिर थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे, झमाझम पढ़ेंगे सर बिल्कुल। आपको पता है Magnet Brains के दो चैनल है, English medium as well as Hindi medium, पता है ना दो चैनल से। जी बिल्कुल सर, इंग्लिश मीडियम में सीबीएसई सर class 11th twelfth दोनों को मैं पढ़ाने आता हूं, और भी है बाकी टीचर्स भी लगे, जाइए उनको भी देखिए, मजा आ जाएगा एकदम। Sir spoken English, CUT, NTSE, olympiad जैसे कोर्सेज सब अवेलेबल है आप लोग के लिए सर, सब कुछ, वो भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ हिंदी मीडियम का चैनल है, वहां भी सीबीएसई है सर, लगा लीजिए फुलझड़ी सितारे जो लगाना हो, सोलह सत्रह चांद सितारे तोड़ लाऊंगा तेरे वास्ते, बस वही वाला है। किसके वास्ते? सीबीएसई के वास्ते। और सर बात करें तो UP board, Bihar board as well as MP board जैसे, ये भी सब मिलेंगे, सब मिलेगा भाई, सब मिलेगा, बस आपको लगे रहना है, आपको लगे रहना है। और साथ ही साथ मैंने कहा ना सर जी ई नोट्स और ई बुक्स भी अवेलेबल है, इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। साथ ही साथ सर सब कुछ मिल रहा है hundred percent free, hundred percent free of cost. क्या है sir? Hundred percent free of cost आपको सारी चीजें मिलेंगी, पक्का। तो सर आज मैंने दस क्वेश्चन करवा दिए हैं, अब मिलते हैं अगले लेक्चर, कब? कल इसी जगह इसी समय, और क्वेश्चन नंबर इलेवन से चालू करेंगे। कहीं आना ना भूलना, नहीं तो सोच लेना कहीं देर ना हो जाए। और जो जो मैंने आज क्वेश्चन दिए हैं कहां पर कमेंट में लिखने के लिए लिख देंगे, और अगर मजा लगा तो एक बार थम्स अप जरूर कर देना कि सर मजा आ गया आज लेक्चर में, ठीक है। तो मिलते हैं कल, जब तक के लिए bye bye, thank you so much.